वेलकम है गाइस आपका asli akhada podcast के एक और नए एपिसोड में और अभी अभी जस्ट स्मैकडाउन खत्म हुई है। इतनी सारी चीजें स्मैकडाउन के एक एपिसोड में wwe ने ठूस दी। मैंने जैसे अपनी वीडियो में भी बोला कि मुझे तो ऐसा लगा भाई Roman Reigns से एक हफ्ते स्मैकडाउन में लाके पूरे दो महीने का जो कंटेंट उनका नहीं निकल रहा था Roman Reigns से वो निकाल दिया। आज बहुत सारी बातें गाइस करने के लिए, इतनी सारी बातें, इतनी सारी बातें कि बस चिल होके रिलैक्स होके बैठ जाओ। और हम कुछ ये सीरीज भी बना रहे हैं, जैसे एक बड़ा कोई मेजर शो होगा ना तो उसके बाद एक FALLOUT करके पूरा एक एपिसोड आएगा जिसमें आपको बहुत सारी बातें जो हम अपनी वीडियोस में डिस्कस नहीं कर डिस्कस नहीं करते क्योंकि भाई दस बारह मिनट के अंदर सब खत्म करना होता है ना, तो यहाँ पे जो हार्ड कोर रेसलिंग फैंस हैं वो सुनते हैं, तो आपके लिए यह है। तो भाई स्पॉटिफाई पे फॉलो रेट सब कुछ कर देना। हम लोग ऑलरेडी चार्ट्स में टॉप फिफ्टी में आ चुके हैं, तो उसके लिए थैंक यू. ऐसी सपोर्ट करो भाई ताकि हम आपको भी लगेगा जिस जिनको हम सपोर्ट कर रहे हैं वो कुछ अच्छा काम कर रहे हैं। आयुष, बहुत सारे टॉपिक हैं। Roman Reigns और Cody Rhodes का टीज हुआ है, John Cena और Solo Sikoa का मैच, क्या फर्स्ट Solo Sikoa का मैच फाइनली उनको प्रीमियम लाइव इवेंट में मिल रहा है, Roman Reigns और LA Knight का क्या मैच wwe करने वाली ऑफिशियल, और सबसे बड़ा टॉपिक Jimmy Uso और Roman Reigns का रिलेशन क्या है। सबसे पहले आयुष एक सवाल, इतना ज़्यादा लंबा बोलने के बाद आपको कोई मौका ना देते हुए, सबसे पहली चीज़, क्या Roman Reigns और Cody Rhodes का मैच wwe ने रेसलमेनिया 40 के लिए टीज कर दिया है और wwe ने कह दिया भाड़ में गया Roman Reigns versus the Rock का मैच?
भाई इतना कुछ होने के बाद भी अगर रॉक पहला दिमाग में नाम आ रहा तो फिर कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन मैं बोलना चाहता हूँ कि आज wwe ने स्मैकडाउन में ना बेसिकली क्या करा है, जैसे हम दिवाली पे नहीं करते, एक गली से लेकर दूसरी गली तक लड़ी बिछा देते हैं, वो बिछाने में पहले इतना टाइम लगता है, लेकिन फिर वो जो बजनी शुरू होती है ना वो सारों को उठाएगी और फिर सबको पता लगेगा कि भाई ये लंबी लड़ी चल रही है। आज wwe ने क्या करा है, फास्ट लेन से लेकर रेसलमेनिया तक की लड़ी बिछा दी है और इतने सारे छोटे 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 ऐसे लग रहा है ना सॉल्ट ड्रॉप करते हुए गए हैं रास्ते में, हिंट्स ड्रॉप करते हुए गए हैं कि क्या क्या हो सकता है, हम क्या क्या सोच रहे हैं, कहाँ तक ये बात पहुंचेगी, हर चीज़ का हिंट दे दो। रेसलमेनिया का, सर्वाइवर सीरीज़ का, आ, अपना क्राउन ज्वेल, रॉयल रंबल, मतलब सब कुछ। तो ये मैं बोलना चाहता हूँ कि मस्त काम किया। FALLOUT है ये सीरीज़, वो भी मैं बता दूँ, ठीक है, अच्छी बात। पर रोमन वर्सेस कोडी रेसलमेनिया 40, रोहित हमने इसके बारे में बहुत पहले भी बात करी है कि क्या होगा, किस पॉइंट पे होगा, लेकिन आज wwe ने क्लियर कर दिया कि जो सबसे बड़ा प्लान है, जो सबसे बड़ा प्लान Roman Reigns के लिए है, वो है Cody Rhodes. एंड अभी हम ये नहीं डिस्कस करेंगे, इतनी दूर नहीं जाएंगे कि स्टोरी ख़त्म होगी नहीं होगी, लेकिन सिंपल आंसर अगर मैं ये दूँ, बहुत ही ज़्यादा बड़ा टीज़ था, क्योंकि वहाँ पे रोमन को बाहर आने की कोई ज़रूरत नहीं थी, रोमन थे भी नहीं मेन इवेंट में वहाँ पे कहीं, तो क्यों Cody Rhodes को आके वहाँ पे Roman Reigns कन्फ्रंट करते। ना ही सिर्फ इतना, जिमी ने जे को कन्फ्रंट करा, सोलो भी वहाँ पे थे, और ऑब्वियसली John Cena पे हम अभी आएंगे। रोहित, ऐसा नहीं लगता कि जिस तरीके से आज स्मैकडाउन पे चीज़ें टीज़ करी गई हैं, हम किसी एक चीज़ के बारे में नहीं पांच चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं और सारी पॉसिबिलिटीज़ घूम फिर के फेस टू फेस आ गई आज स्मैकडाउन में।
एक जो बहुत मुझे स्पेशल चीज़ लग रही है मंडे नाइट रॉ और स्मैकडाउन में जजमेंट डे और ब्लड लाइन के होने की वजह से कि ये जो स्टोरी लाइन्स है आपस में ऐसे फैक्टर कर रही हैं एक दूसरे को कि मज़ा आ रहा है उसको देखने में। जैसे अभी John Cena ने कहा सोलो भी वहीं पर ही है, जे और जिमी भी वहीं पर है, फिर इनकी ब्लड लाइन की आगे अलग टीज हो रहा है, वॉर गेम्स पता नहीं अलग टीज हो रहा है, ये Roman Reigns और कोडी का अभी जो है इन्होंने बना दिया। तो कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा फैंस के दिमाग में, और जब हम कंफ्यूज हों तभी चीज़ों के बारे में बात करने में मज़ा आता है। रोमन और कोडी के बारे में जैसे आयुष ने बोला कि बहुत बड़ा टीज था ये, तो क्या आयुष, मतलब ये आयुष से मेरा सवाल है सीधा, क्या अब रोमन और रॉक से ज़्यादा रोमन और कोडी का मैच लग रहा है क्या रेसलमेनिया के लिए? और मैं किसी जगह की बात नहीं कर रहा है, सिर्फ रेसलमेनिया की बात कर रहा हूँ।
बोलना तो बहुत मुश्किल है क्योंकि टीज आखिरकार एक टीज है, कुछ भी उसमें चेंज हो सकता है। और wwe हमको क्लियरली कभी नहीं बताएगी कि ये रेसलमेनिया का मेन इवेंट है। हमको क्या पता भाई वो किस तरीके के लिए कहाँ पे लॉजिक लगाएंगे, रॉक को इन्वॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, मे बी क्या पता एट द एंड रॉक एक रेफरी की तरह आ जाए, कुछ भी हो सकता है। तो लेकिन अगर अभी मुझे सेफ बेट लेनी हो तो मैं इतना ज़रूर बोलूँगा कि Cody versus Roman most likely है। मैं हमेशा से वही बोल रहा हूँ कि Cody Rhodes ही वो बंदा होना चाहिए जो रोमन को हराएगा। तो मेरे ओपिनियन में अगर वो मैच मेन इवेंट कर रहा है night to WrestleMania 40, I am completely fine. अब रॉक उसके अंदर है या नहीं है वो टाइम बताएगा, लेकिन रोहित आज के बाद तो ऐसा ही लग रहा है क्लियर।
ऐसा तो नहीं आयुष, ऐसा तो नहीं है कि ये जो रोमन और कोडी का टीज किया था वो सिर्फ इसलिए किया था कि अगर रोमन और रॉक का मैच नहीं हुआ रेसलमेनिया के लिए तो एक बैकअप प्लान तैयार रखते हैं अपना, क्योंकि कई बार wwe ऐसा करती है कि बैकअप में प्लान लेके चलती है जो कि उस समय एक्चुअल प्लान लग रहा होता है, लेकिन जब ओरिजिनल प्लान सामने आता है तो पता लगता है भाई ये तो बैकअप प्लान था, हमेशा से ही wwe का शुरुआत से कभी उन्होंने ऐसा सोचा नहीं था। तो अगर रोमन और रॉक wwe नहीं लॉक कर पाती रेसलमेनिया के लिए तो सिर्फ इस वजह से ये एक छोटा सा सेगमेंट किया, क्योंकि इंटेंशनली था। जैसा आयुष तूने बोला भी अभी कि रोमन को तो आना भी नहीं था, वो तो बिल्कुल एंड में आया था LA Knight को बजाने के लिए, तो ऐसा तो नहीं ये बैकअप प्लान है, एक्चुअल में रोमन और रॉक को ही लेकर wwe चल रही है।
मतलब ये एक स्पेकुलेशन ही होगी, इसके लिए कोई कॉन्क्रीट आंसर तो हमारे पास है नहीं कि भाई हाँ या ना रॉक आएंगे या फिर वो मेन प्लान है। लेकिन इतना मैं ज़रूर बोलूँगा कि Cody Rhodes को जिस तरीके से दिखाया जा रहा है, जो बड़ा उनको चैंपियनशिप भी दी है टैग टीम, I think वो सिर्फ इस वजह से दी गई है और कोई रीज़न नहीं है ताकि वो स्मैकडाउन और रॉ पे इधर उधर हो सकें, और कोई रीज़न नहीं है Cody Rhodes को चैंपियनशिप देने का। आज मुझे ये चीज़ समझ आ गई, क्योंकि अगर कोडी टैग टीम चैंपियन नहीं होते तो लोग पहली बात ये बोलते कि ये बंदा क्यों बार बार स्मैकडाउन में आ रहा है भाई, अगर ये रॉ का सुपरस्टार है और अब तो जनरल मैनेजर बन गए और ब्रांड स्प्लिट थोड़ा लगना चाहिए, तो वो एक रीज़न था कोडी को स्मैकडाउन पे डालने के लिए। और अगर कोडी को स्मैकडाउन पे डाला है तो I don't think वो कोई बैकअप प्लान है, वो मेन प्लान है। बैकअप ये हो सकता है कि रॉक वर्सेस रोमन भी हो जाए, लेकिन I think कहीं ना कहीं रॉक को इन्वॉल्व करा जाएगा स्टोरी लाइन के अंदर। मे बी ये भी हो सकता है कि रॉक पार्टिसिपेट ना करें या फिर रोमन से वन ऑन वन लड़े ना, जैसे कि मैं कह रहा हूँ वो स्पेशल गेस्ट रेफरी हो सकते हैं, वो कुछ भी हो सकते हैं, रेसलमेनिया के होस्ट हो सकते हैं। वो पोटेंशियल है कि रॉक को इन्वॉल्व करा जाए। क्या पता रोहित वो मैच का पार्ट ना हो लेकिन स्टोरी का पार्ट हो।
यहाँ से यही समझ में आ रहा है भाई कि रोमन और रॉक, कोडी और रोमन, इनमें से कोई सा भी मैच होना पॉसिबल है। जब रॉक को देखते हैं शो में तो लगता है अब तो कंफर्म है, जब रॉक को बोलते हुए सुनते हैं भाई वो ऐसी बातें कर रहे हैं, और जब कोडी आते हैं सामने तो लगता है कोडी और रोमन है। आई थिंक यही स्पेशल बात होने वाली नेक्स्ट ईयर रेसलमेनिया इन फिलाडेल्फिया की। बट आयुष, एक नेक्स्ट बात, नेक्स्ट और मस्त बात होने वाली है, और वो ये है कि Solo Sikoa को शायद उनका पहला मेन रोस्टर का प्रीमियम लाइव इवेंट का मैच मिल रहा है, और ये है क्राउन ज्वेल में अगेंस्ट John Cena. क्या इसी डायरेक्शन में हम बढ़ रहे हैं? और साथ में ये भी कि एक और बंदे के हाथों John Cena हार रहे हैं क्या बड़ी स्टेज पर?
भाई मजे की बात यह कि अगर स्मैकडाउन में LA Knight ने Solo Sikoa को हरा के पिन कर दिया तो क्राउन ज्वेल में John Cena को Solo Sikoa पिन करे, ये बात थोड़ी हजम मेरे से हो नहीं रही। आम, लेकिन हम जो भी कहें, LA Knight और John Cena ने अभी Solo Sikoa और Jimmy Uso को हराया फास्ट लेन में, तो आई थिंक कि कहीं ना कहीं Cena versus Solo Sikoa possibility ज़रूर है उस मैच की होने की। लेकिन पता नहीं रोहित, मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि ये गुड इनफ या बिग इनफ मैच है नहीं Solo Sikoa के लिए इस पॉइंट पे, क्योंकि ये John Cena के बारे में ना मेरे दिमाग में बात आ रही थी कि आज की स्मैकडाउन इतनी वैरायटी थी स्टोरी लाइन वाइज, इतनी स्पेकुलेशन की जा सकती है चीज़ों के ऊपर कि उस पूरे पिक्चर में ना John Cena छोटे लग रहे थे मेरे को। और कितनी बार ऐसा होता है कि किसी स्टोरी लाइन में John Cena भी इन्वॉल्व है, लेकिन वो एक साइड पार्ट है उस स्टोरी का, मेन है ही नहीं। कि एंड में भी आके John Cena जिमी को जब एटीट्यूड एडजस्टमेंट लगाते हैं तो मेन लाइमलाइट वहाँ सीना पे नहीं थी, ऐसा लग रहा था बस सीना असिस्ट करने आया। तो सोलो के अगेंस्ट मैच देना एक डिसेंट चीज़ हो सकती है, मैं पसंद हो करूँगा उस मैच को देखना। लेकिन रोहित, जहाँ तक मेरा कहना होगा ना, ये सब लीड कर रहा है वॉर गेम्स की तरफ। और आज की जो स्मैकडाउन थी, सबसे बड़ा हिंट वही था, वो कन्फ्रंटेशन भी सारी इसी वजह से देखने को मिली कि ये एक तरफ LA Knight, John Cena, Cody Rhodes, Jey Uso, दूसरी तरफ Roman Reigns, Solo Sikoa, Jimmy Uso, और एक दो बंदे और इधर उधर से डाले जाएंगे, एंड देन फाइव ऑन फाइव हमारा वॉर गेम्स प्रिपेयर होगा। वो मेन अट्रैक्शन है। लेकिन क्या लगता है कि सीना वर्सेस सोलो इस पॉइंट पे इतना बड़ा मैच है अपने आप में सिंगल्स?
ऐसे देख के सही बताऊं तो लग नहीं रहा। एक तो पता नहीं, ये जैसे ट्रिपल एच ने खुद कहा कि हमको क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए John Cena जो भी आके काम कर रहे हैं, क्योंकि ये रन उनका लंबा नहीं चलने वाला, और वो इनके बड़ा दिल है जो कि वो wwe में आ रहे हैं इस समय। और बिल्कुल सही बात बोली उन्होंने भाई, हॉलीवुड में जाके वो बिल्कुल झंडे गाड़ सकते हैं, वो तो जैसे उनको मौका मिला उन्होंने यहाँ पे आके अपने शेड्यूल इस हिसाब से बनाया है। लेकिन John Cena कैटलिस्ट की तरह लग रहे हैं, जैसा आयुष ने बोला, वो मेन पार्ट नहीं लग रहा किसी भी चीज़ का, बट आई थिंक ये होना भी था क्योंकि सबको पता है John Cena आए हैं दो तीन महीनों के लिए या डेढ़ दो महीने जितने भी टाइम के लिए, और वो ऐसा नहीं होगा कि खुद बड़े जीते जा रहे हैं, क्योंकि उससे wwe को कुछ बेनिफिट नहीं है। वो इस समय wwe के टैलेंट्स को ओवर करने का ही काम कर रहे हैं, और इस वजह से भाई अब देख रहे हैं John Cena तो देख लो। और इसी वजह से मैं देख भी रहा हूँ इतना जो मतलब John Cena में इंटरेस्ट था फैंस का 2015-16 से पहले, वो इंटरेस्ट धीरे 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 डिक्लाइन पे ही जा रहा है, क्योंकि हर किसी को पता है अब John Cena रेगुलर वैसे काम नहीं करने वाले। तो वो तो एक पार्ट है ही, तो उसकी वजह से आई थिंक है, लग रहा है ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू भी स्पॉट पर नहीं डाले John Cena को कि सारी स्पॉटलाइट उनको मिले, उनकी स्पॉटलाइट किसी के साथ शेयर हो, वो डब्ल्यू डब्ल्यू काम कर रही है। और थोड़ा मामला देखते हैं अभी, मतलब लग तो रहा ही है, हाँ कंफर्म ही मान लो ऑलमोस्ट इसको Solo Sikoa और John Cena का मैच होगा, बट अगेन शायद एक डिसअपॉइंटिंग रिजल्ट के साथ जो कि John Cena के फैंस को नहीं पसंद आएगा। अब क्राउन जूल के एक मैच की तो बात हमने कर ली आयुष, एक और मैच जो कि ऑफिशियल नहीं हुआ है अभी तक और आई थिंक होने वाला है ऑफिशियल, फाइनली वो मैच जिसके लिए फैंस ने बिल्कुल इंटरनेट पे है ना पूरा मार्च किया था, मशाले लेके चल रहे थे, वो John Cena, oh sorry Roman Reigns और LA Knight के बीच मैच। तो फाइनली ये होने जा रहा है, ऑफिशियल नहीं हुआ लेकिन पता ही है। बट क्या इस पॉइंट पे ये सही हो रहा है? क्योंकि <laughs> जीतने का सवाल LA Knight का है, मतलब इस पे बात भी करनी चाहिए।
मेरे को ना ऐसा लग रहा है कि अगर asli akhada कोई नया है ना आज बंदा जो पहली बार सुन रहा है या फिर जिसने पुराने एपिसोड नहीं सुने, उसको पुराने दो चार एपिसोड सुनने चाहिए जाके, जहाँ पे हमने मनी इन द बैंक का रिव्यू और उसके बाद LA Knight का जो हमने पॉडकास्ट डाला है, क्योंकि उससे पता लग जाएगा कि LA Knight कैसे उड़ा है ऊपर। मतलब उन्होंने खुद अपने प्रोमो में आज बोला कि भाई दो महीने से रोमन तू गायब था, तब चीज़ें बदल चुकी हैं अब स्मैकडाउन पे, अब लोगों को पता है कि मैं कौन हूँ, और वो मे बी पॉसिबल भी नहीं होता अगर Roman Reigns दो महीने के लिए जाते नहीं। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि Roman Reigns की एब्सेंस ने भी, Roman Reigns ने वहाँ ना होके भी बेसिकली एक फ़ायदा ही कर दिया कि LA Knight को वो मोमेंटम मिला, क्योंकि रोमन होता तो भाई टाइम खाता रोमन और मे बी
ये ये होते हैं बड़े वाले Roman Reigns के फैंस की अगर Roman Reigns नहीं भी आ रहा तो भी उसमें हम कैसे चीज़ें निकालें कि भाई रोमन नहीं आया तो फिर भी देखो ये फ़ायदा हुआ है। <laughs>
<laughs> लेकिन आई डोंट थिंक कि इसमें कुछ मतलब रोमन की एज सच फैन बॉय वाली बात है, लेकिन वो अगर टीवी टाइम LA Knight को नहीं मिलता तो मे भी इतनी जल्दी वो उस स्पॉट के लिए रेडी नहीं होते। मैं ये नहीं बोल सकता कि ये मैच के लिए वो ऑफिशियली रेडी हैं, क्योंकि दूर दूर तक मैं भी बोलूँगा मुझे ऐसा नहीं लगता कि LA Knight Roman Reigns को हरा देगा फॉर द यूनिवर्सल चैंपियनशिप, भले कितना भी सपोर्ट है, क्योंकि वो बंदा यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप भी नहीं जीत पाया था। तो वो थोड़ा सा बिलीवेबल मुझे नहीं लग रहा, लेकिन डायरेक्शन wwe की फिलहाल यही लग रही है। कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा है रोहित कि इतनी जल्दी LA Knight को रोमन के अगेंस्ट मैच दे देना, कंफर्म कर देना, और ऑब्वियसली वहाँ पे LA Knight हारेंगे, सबको पहले से ही पता है। क्या उनके लिए उस पीक तक पहुंचना और कुछ ना जीतना इस स्टेज पे वो एक सही डिसीजन है?
अभी तो मैं इसके बारे में तो कुछ कमेंट करूंगा नहीं कि वो जीतेंगे या हारेंगे, लेकिन जहां तक बात रही इस चीज़ की कि LA Knight को अगर वहां से आके हार का मूवी देखना है तो फिर अब अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट करने वाली बात हो जाएगी, लेकिन मुझे ये लगता है कि LA Knight और Roman Reigns के मैच से LA Knight हारे या जीते फ़ायदा तो उनको होगा, क्योंकि हमको भले ही ऐसा लग रहा है कि हम इस नज़रिए से देख रहे हैं कि LA Knight को एक पुश मिल रहा है और वो पुश अब तब तक कंटिन्यू रहना चाहिए कि वो जीतता रहे जीतता रहे जीतता रहे, लेकिन अगर उसके पुश के आड़े Roman Reigns आके उनको एक हार थमा भी देते हैं तो Roman Reigns के ऊपर जो, जो जब वो रिंग शेयर करेंगे LA Knight के साथ, तो एक Roman Reigns की जो लार्ज ऑडियंस है, ना सिर्फ ये बात हो रही है wwe ऑडियंस की, लेकिन मेन स्ट्रीम में भी जो बिल्कुल कैजुअली wwe को देखते हैं, जो कि शायद LA Knight के बारे में कभी केयर भी ना करते, उस चीज़ का बेनिफिट LA Knight को ज़रूर होगा, क्योंकि जब वो उनको रिंग में देखेंगे LA Knight के साथ या भी प्रोमो वर्क में देखेंगे पॉल हेमन के साथ, Roman Reigns के साथ, तो इवेंचुअली फिर उस पॉइंट पे मैटर नहीं करेगा उतना कि वो हार हो रही है फिर जीत, क्योंकि जो अभी बिल्कुल हार्ड कोर फैन बेस है LA Knight का वो तो डेफिनेटली इससे अफेक्ट होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा फैन बेस और उस हार्ड कोर फैन बेस में ऐड हो सकता है इस Roman Reigns के साथ फ्यूड करने के लिए। और I think यही एक रीज़न है कि क्यों ये मैच हो रहा है। मैं तो सेटिस्फाइड रहूँगा वैसे इससे, क्योंकि LA Knight अभी माइक पे जो तोड़फोड़ करने वाले हैं, Roman Reigns भी माइक पे भी इतने अच्छे हैं, पॉल हेमन भी उनके साथ है, तो मज़ा आएगा इसको देखने में। बाकी I think ये ज़्यादा मैटर नहीं करता कि जीत कौन रहा है हार कौन रहा है, यहाँ पे मुझे विन विन सिचुएशन ही लग रही है, भले ही वो हार जाए।
मतलब ऐसा ऐसा फील हो रहा है इस पॉइंट पे कि LA Knight को मौका दे के मज़ा तो बहुत आएगा देख के। काइंड ऑफ जैसे हम कह सकते हैं Jey Uso versus Roman Reigns का मैच था कि सबको पता था कि हाँ भाई एक पॉइंट के लिए लग रहा था कि क्या जे ऊसो करेगा करेगा, कर सकता है। पर भाई ये ना एक ऐसी चीज़ है जो हम 1100 दिन से देख रहे हैं। Roman Reigns is not losing, कैसे भी हो, कहीं भी से बीच में से कोई भी आ जाए, कैसे भी कुछ गलत बेकार फिनिश, बकवास finish, but at the end of Crown Jewel Roman Reigns will walk out as the undisputed champion and that's a fact. और रोहित इससे पहले बोले कि अब मैं Roman Reigns का फैन बॉय हूँ, हम क्राउन ज्वेल के बाद इसके बारे में बात कर सकते हैं, और तब भी मैं ये बोल रहा हूँ कि Roman Reigns walked out as the undisputed champ. तो LA Knight को उस पॉइंट तक पहुंचाना I think अच्छा है, लेकिन मैं चाहूँगा कि wwe यहाँ पे मैच की एंडिंग इस तरीके से करे कि LA Knight क्लोज आ जाए, हमेशा की तरह जैसे दिखाते हैं कि ऑलमोस्ट रोमन को हरा दिया, रोमन जीतेगा, लेकिन ये बिल्ड करना चाहिए because next pay per view is Survivor Series. और रोहित, इससे पहले कि हम जिमी और रोमन की बात करें, मैं पूछना चाहता हूँ क्योंकि मेरे को बहुत इंटरेस्ट आ रहा है भाई कि क्या ये वॉर गेम्स का यही मेन मैच है इस साल? Cody Rhodes, John Cena, Jey Uso, ये तीन बंदे तो कंफर्म हम लेके चल सकते हैं। LA Knight चौथा versus Roman Reigns, Solo Sikoa, Jimmy Uso, कोई और दो बंदे, मे बी जजमेंट डे भी इसके अंदर दो बंदे डाल सकते हैं, और फिर वहां से हमें Sami Zayn, Kevin Owens, I don't know क्या कर सकते हैं, लेकिन क्या ये पॉसिबिलिटी लग रही है वो बड़े मैच की? क्योंकि एक और यहाँ पे ये चीज़ है कि अगर ऐसा होता है तो रोमन को अपना टाइटल डिफेंड नहीं करना पड़ेगा सर्वाइवर सीरीज में।
देखो भाई, बहुत ही एक्सक्लूसिव बातें हम यहाँ पे कर रहे हैं। वैसे ये चीज़ शायद मैं अपनी वीडियो के लिए बचा के रखता, लेकिन कोई नहीं, चलो भाई इतना हम करेंगे यहाँ पे, तभी आप लोग जो इंटरेस्ट दिखा रहे हो हमें मज़ा आता है। जहाँ पे बात करी आयुष ने, तो एक चीज़ हमको और भी नोट करनी पड़ेगी, अभी WWE Raw versus SmackDown वाली फील भी हमको दे रही है। चलो वॉर गेम्स की तो बात करी रहे हैं, लेकिन रॉ और स्मैकडाउन जैसे जनरल मैनेजर निक ऑल्डिस को ले आए वहाँ पे, एडम पियर्स को रॉ का बना दिया है, तो ये रॉ वर्सेस स्मैकडाउन वाली फील आ रही है और सर्वाइवर सीरीज भी आ रही है। तो मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि वॉर गेम्स के साथ साथ शायद एक रॉ वर्सेस स्मैकडाउन वाली चीज़ भी हो सकती है। और अगर वैसी हो रही है तो फिर एक बहुत बड़ा match Roman Reigns versus Seth Rollins, champion versus champion वाला शायद नजर आ रहा है हमको। लेकिन जब वॉर गेम्स की बात करते हैं तो वही डिपेंड करता है। अगर Roman Reigns एक ऐसा मैच में कम्पीट कर रहे हैं जो कि ब्रांड सुप्रीमेसी के लिए, तो, तो फिर अलग बात है, लेकिन फिर सेंस बन रहा है यहाँ पे वॉर गेम्स के मैच का। और मैंने मैंने ये भी नोटिस किया कि वॉर गेम्स मैच में बहुत बड़े स्टार्स की जरूरत नहीं होती, जब मैच खत्म होता है तो सबके मुंह खुले हुए होते हैं। तो अगर डब्ल्यू डब्ल्यू यूटिलाइज करना चाहे Roman Reigns को दूसरे मैच में तो वो कर सकती है, लेकिन अगर ये वाला मैच जो आयुष ने बोला कि रोमन और एक तरफ रोमन की पूरी टीम और साथ में जजमेंट डे के साथ वो हाथ वाथ तो मिला ही लिया पॉल हेमन ने रिया रिप्ली से, और इधर पूरी ये सीना, जे, कोडी ये सब होते हैं, LA Knight, तो इसको देखने में और मजा आएगा और ये आगे की स्टोरी लाइन के लिए भी प्रोग्रेस करेगा। तो दोनों पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, लेट्स सी क्या होता है। बट आयुष, अब बात करते हैं उस चीज़ के बारे में जो कि मैं भी बिल्कुल ब्लैंक हूँ अभी, मैंने ज़्यादा कुछ सोचा नहीं इसके बारे में, देखते हैं क्या डिस्कशन बनती है। और वो है Roman Reigns और Jimmy Uso का रिलेशन। ये <laughs> मतलब अब तक तो Roman Reigns बड़ी ऐंठ में रहता था, मैं Tribal Chief हूँ, कोई बोल नहीं सकता था उसके सामने। अब Jimmy Uso मस्त पानी पी रहा है, यीट करके चिल्ला रहा है वो पीछे से, रोमन को पसंद नहीं आ रहा। तो और रोमन ने कभी बुलाया भी नहीं Jimmy Uso को, जिमी ने रोमन को मारा था। तो ये क्या है, ये डब्ल्यू डब्ल्यू खुद क्लूलेस है या कुछ खिचड़ी पकड़ी है? और रोमन ने ये भी बोला था, सोच अगर मुझे गुस्सा आ गया तो, तो कहाँ जाने वाले हैं हम ये। वैसे भी जिमी को अभी तक एक सिंगल्स मैच मिला नहीं है Roman Reigns से, तो ये इसीलिए हो रहा है या कुछ और है इसका? आयुष क्या सोचेगा इस बारे में?
अब इससे पहले इस, इससे पहले मैं अपना पॉइंट यहाँ पे रखूँ, मैं कंफर्मेशन लूंगा क्योंकि मैं ये नहीं चाहता मैं गलत बोलूँ। क्या Roman Reigns को Jimmy Uso ने आज स्मैकडाउन में कुछ ऐसा बोला था कि मैं जे को वापस ला सकता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं तो जे का मेंशन हुआ था, तो क्या यही चीज़ थी?
आई थिंक बस जि-, जितना मैंने सुना वो यही था कि रोमन कह रहा था भाई जे हमारे लिए कलंक है, वो डिसरिस्पेक्टफुल उसने चीज़ करी है कि जे उसो तो भाई हमारा बंदा होते हुए भी उधर जे उधर कोडी के साथ टीम में है, तो उससे तो खफा है, तो आई थिंक वो तो एंगल के साथ नहीं जा रही डब्ल्यू डब्ल्यू।
आई थिंक कि यहाँ पे जो जिमी और रोमन का रिलेशन है वो ये है कि जिमी अपने आप को इस बात के लिए ऑलरेडी मान चुका है कि मैं ब्लड लाइन में वापस आ गया हूँ और Roman Reigns के साथ बिल्कुल चिल हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता भाई। जैसे होता नहीं है कि भाई लड़ाई करके वापस तो आ गए, पर एक ही बंदे ने सॉरी बोला और सामने वाला ऐसे चिल है कि जैसे कभी कुछ हुआ ही नहीं था, लेकिन फिर जिसने सॉरी बोला होता है वो बोलता है भाई मैंने क्यों सॉरी बोला, भाई मुझे भी नहीं बोलना चाहिए था। तो Roman Reigns, और ये बात मैंने अपनी वीडियो में बोली थी रोहित, कि Roman Reigns के इतनी कमाल की ये छोटी छोटी जो स्टोरी टेलिंग चल रही है कि वो ये दिखा रहे थे आज स्मैकडाउन में कि ये Tribal Chief है, वो ऑलरेडी सेंस कर पा रहा है कि ट्रबल क्या है। Cody Rhodes और जे चैंपियन बन के स्मैकडाउन पे आ रहे हैं, केविन ओवेंस वापस आ रहा है स्मैकडाउन पे, LA Knight कौन है भाई ये मेरे पीछे से। तो जबकि आसपास सोलो है, पॉल हेमन है, जिमी है, रोमन को ना कहीं ना कहीं आज सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रही थी कि मेरा शो है, कहीं ना कहीं बिखरा हुआ लग रहा था। तो जब जिमी भी उनके सामने आए तो रोमन की थिंकिंग थी कि यार ये मेरे लिए क्या ऐसा कर रहा है जो मैं इसको ब्लड लाइन का पार्ट मानूं, पर जिमी को लग रहा था सब तो नॉर्मल है। तो आई थिंक अभी ये रिलेशनशिप ऐसा है कि एग्जिस्ट करता है टीवी पे, लेकिन Roman Reigns ने उसे एक्सेप्ट नहीं करा है। होगा ज़रूर, क्योंकि ये एक प्रिडिक्शन स्पॉइलर हो सकता है कि at the end in a few months blood line वापस एक हो जाएगी। और उसका मतलब ये भी है कि Jey Uso will return home, Jey Uso भी वापस हील होंगे और जे ऊसो भी ब्लड लाइन का पार्ट दोबारा बनेंगे। अब वो किस तरीके से होगा, कोडी को फंसाने के लिए होगा, कोडी के अगेंस्ट होगा, कुछ भी हो सकता है, वॉर गेम्स उसका बड़ा पार्ट हो सकता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है रोहित कि यहाँ पे ये टीज बहुत कुछ कर रहे हैं, but at the end blood line will be just stronger और बड़ी हो जाएगी टीम।
अभी ये तूने बात बोली है, मुझे नहीं पता बाकी लोगों को कैसा महसूस हुआ, लेकिन जैसे ही अभी आयुष ने बोला कि ब्लड लाइन दोबारा से वापस आ जाएगी और स्ट्रॉन्गर होगी, मैं अपना सिर खुजलाने में मजबूर हो गया लिटरली, क्योंकि ब्लड लाइन फिर से वापस, क्योंकि अभी जे निकले, जिमी निकल के फिर आ गए, जे उसो ज्वाइन करेंगे, तो मतलब एट द एंड जाके फिर से ब्लड लाइन मिलने वाली है। मतलब और क्या क्या चीज़ें इस स्टोरी लाइन में होंगी पता नहीं। ये ब्लड लाइन दोबारा साथ में आएगी तो फैंस उसमें कितना इंटरेस्ट लेंगे, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि वो चीज़ बड़ी रिपीट होती भी लगे, लेकिन मुझे इतना भरोसा है पॉल हेमन के ऊपर, Roman Reigns के ऊपर कि ये करेंगे तो बढ़िया ही करेंगे। बट हाँ, सोचना ब्लड लाइन मिलेगी वो अलग बात है। जहाँ तक बात रही Jimmy Uso की, तो आयुष मुझे ऐसा लगता है कि टेम्पररी यूज़ के लिए Roman Reigns अभी Jimmy Uso को कुछ कह नहीं रहे हैं, और शायद वो टेम्पररी यूज़ है वॉर गेम्स में यूज़ करना उनको स्टोरी लाइन में, या फिर अपने एक तरीके से पपेट की तरह यूज़ करना कि वो उनको टॉलरेट कर रहे हैं बस कि भाई झेल रहा हूँ तुझे, मैं झेल रहा हूँ, क्योंकि अब लॉयल्टी तो है नहीं उनकी, ना Roman Reigns ना Jimmy Uso की है नहीं Roman Reigns के लिए, वो क्लियर दिखाई दे रहा है। Roman Reigns भी समझ रहे हैं कि भाई ये जितनी ये डिसरिस्पेक्टफुल लग रहा, लग रहा है मेरे को, क्योंकि अगर Tribal Chief है कमरे में तो तुम इतने आराम से बैठ के काउच पे पैर फैला के पानी नहीं पी सकते, और जब वो बात कर रहे हैं और परेशान है तो तुम कैसे चिल हो सकते हो। ये चीज़ हर कोई सेंस कर रहा है। पॉल हेमन के सामने भी वो डिसीजन ऐसे ले रहे थे कि जैसे वही Tribal Chief बने हुए हैं, और अभी तक रोमन और जिमी का मैच नहीं हुआ है। तो मेरे दिमाग में ये भी क्लिक कर रहा है कहीं ना कहीं कि थोड़ा सा सीरियस बना के Jimmy Uso को वो किसी एक शो पर उनको चैलेंज कर सकते हैं। बट अभी रेसलमेनिया तक तो वो पीपीवी भी नजर नहीं आ रहा मुझे कि कहाँ पे वो जगह बन सकती है, क्योंकि काफ़ी लोडेड लग रहा है ऑलरेडी मामला। तो अभी आई थिंक यही है टेम्पररी यूज जितना मैं सोच सकता हूँ इसको। बट इतना जैसे आयुष ने बोला कि दिल से Roman Reigns ने एक्सेप्ट नहीं किया, उसको वो सिर्फ अभी चेहरे पर नहीं लेके आ रहे जब तक कि वो सारा काम ना निकलवा लें बंदे से।
और आई थिंक कि दूसरा एंगल जो हो सकता है यहाँ पे वो जे वर्सेस जिमी का है, जिसके रूमर्स आ रहे थे रेसलमेनिया के लिए। तो ऐसा नहीं है कि एग्जैक्टली ब्लड लाइन वापस ही मिलेगी, पॉसिबल हो भी सकता है कि जे रेसलमेनिया तक Cody Rhodes के कॉर्नर में रहें और उस तरीके को वो पूरी हमें चीज़ देखने को मिले, and at the end Jey Jimmy से ही लड़ रहे हैं रेसलमेनिया में, क्योंकि वो एक ऐसी जेलेसी होगी जिमी के अंदर, Roman Reigns के अंदर, कि भाई ये बंदा हमसे दूर जाके अकेला भी इतना बेटर कैसे कर पा रहा है, जिमी ही कोई है अगर उसको रोक सकता है। I don't know उस फ्यूड की पोटेंशियल कितनी हाई है, कितना लंबा उसको खींच सकते हैं, लेकिन अगर ब्लड लाइन की पूरी स्टोरी लाइन के साथ मिला दो तो वो ऑटोमेटिकली बहुत इंटरेस्टिंग बन जाता है। तो दोनों ऑप्शंस यहाँ पे पिक करने जो हैं वो wwe के लिए बढ़िया रहेंगे स्टोरी टेलिंग वाइज अगर देखें। लेकिन मैं एट द एंड यहाँ पे ये बोलूँगा, क्योंकि आई थिंक हम नियर आ गए हैं to to the wrap wrap up of this episode.
कि रोहित ये FALLOUT वाली चीज़ जो सोची है ना भाई मस्त लग रही है। आई थिंक लोगों को मज़ा आने वाला है। होप लोगों को मज़ा आया हो, क्योंकि अगर अब जैसे चीज़ें इंटरेस्टिंग होंगी और इतना कुछ हमें इन्फॉर्मेशन हर शो के बाद मिलेगा तो लोगों के लिए इंटरेस्टिंग है, हमारे लिए कितना इंटरेस्टिंग है ये सब स्पेकुलेट करना।
देखो भाई सिंपल सी बात है, जब भी शो खत्म होता है उसके बाद हम दोनों फ़ोन पे कनेक्ट करते हैं और उसके बाद हम बातें करते हैं। तो ऑलमोस्ट वही सिमिलर कन्वर्सेशन हमने यहाँ पे किया, लेकिन थोड़ा सा उसको अच्छे से फ्रेम करके आपको बताने के लिए देखो कितनी सारी बातें हम लोगों ने डिस्कस कर ली। तो ऐसे FALLOUT वाले एपिसोड तब आएंगे जब कुछ मेजर चीज़ होगी और हमको लगेगा बात करने के लिए बहुत कुछ है। आई होप हमने बहुत कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे, हमको भी बड़ा मज़ा आया। आप भी भाई अपनी राय बताना, स्पॉटिफाई में नीचे कॉमेंट का सेक्शन है ही, तो कॉमेंट जरूर करना, फॉलो रेट सब कुछ कर लो भाई, क्योंकि asli akhada को लेके जाना है ऑन टॉप, जैसे मामी इज ऑलवेज ऑन टॉप। ये वीडियो का ये एपिसोड अगर आपको अच्छा लगा तो इसको रेट कर देना एंड जल्दी से मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में asli akhada podcast के। तब तक के लिए good bye and take care.